दोस्तो बिग बॉस सीजन 15 के लाइफ फीड में इसमें घर के अंदर सुबह यानि की दिन के सुरुआत होते ही उमर रियाज और टेजस्वी परकास के बीच में एक बार फिर से काफी जबर्दस तरीके से जगड़ा हो गया है जहां पर उमर रियाज ने तो टेजस्वी को दमकी देते हुए ये तक के दिया है कि अगर तुझे मुझे से रूडली बात करनी है तो बात ही मत की अगर लेकिन जिस तरीकी की बाते तुने रात को मुझे कई थी वैसी बात आगे कहने की हिम्मत मत करना क्योंकि मैंने कभी भी तुम से इतनी बत्तमीजी से बातचीत नहीं की है दरसल दोस्तों हुआ कुछ यू था कि बीती रात को गर के अंदर रस्मी देशाई को लेकर तेज़े स्वी फरकास का जगड़ा हो गया था जिसके बात में तेज़े स्वी ने आवेश में आकर यानि की गुस्से में आकर उमर रियाज पर भी अपनी बड़ास निकाल डाली थी और इस दोरां तेज़े स्वी परकास ने उमर रियाज के साथ काफी रूटली तरीका से बातचीत की थी और उमर रियाज को काफी बला बुरा सुना दिया था जिसके बाद में, दोस्तों, रात की बातों को छेड़ते हुए उमर रियाज ने एक बार फिट से घर के अंदर सुबह होते ही दंगे कर दिये और बुरी तरीके से तेजु के साथ में जगरने लगे अलागि दोस्तों तेजस भी ने रात को जो अपनी गल्टी है उमर रियाज के साथ में की ती यानि कि जिस तरीके से बत्ते में जिसे बात की थी उसके लिए बार बार माफी मांगते हुए नजरा रही है और वो कह रही है कि में उस चीज के लिए माफी मांगती हूँ मुझसे रात को गल्ती होगी थी और मैं उस ताइम काफी गुस्ते के मूड में थी अगर ऐसे ही मुझसे तुम्हें बात करनी है तो इससे अच्छा होगा कि तुम मुझसे बात ही ना करो जी हैं दोस्तों कुछ इसी परकार की धंकिया इस समय उमर रियाज तेजस्वी को देते हुए नजरा रहे हैं और तेजस्वी भी करन कुंदरा के सामने बार बार उमर रियाज से माफी मांगते हुए दिखाई दे रही है हालांकि दोस्तों देखना दिल्चस्प होगा कि इस जगड़े का शोट आउट कैसे होता है क्योंकि बीते दिन भी पूरे दिन घर के अंदर तेजु का रस्मी और उमर के साथ में जगड़ा चला था जो कि रात तक इसी प्रकार चलता रहा और क्या आपको भी लगता है नोमिनेट होने के बाद में उमर रियाज गर के अंदर को ज़्यादा ही जगड़े कर रहे हैं आप हमें कोमेंट करके अपनी राइज जरूर बताइए वीडियो पसंद आये तो लाइक जरूर करें और बिग बहुत से जुड़ी हर खबर को सबसे ले जानने के लिए चैनल को सबस्क्राइब के न ना भूलें